नमस्कार, स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में HK KNOWLEDGE and more। इस लेक्चर में मैं बात करने वाला हूँ biosafety issues के बारे में, जैव सुरक्षा मुद्दे और क्या क्या इसमें आ, जो मेजर biosafety issues है उसके बारे में मैं थोड़ा सा बात करूँगा। मैंने पहले से राइट करके रखा है ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। और इसमें मैं बात करूंगा biopyracy और बायोपेटेंट के बारे में। जैसे बहुत सारे लोग जानते हैं कि अभी आ, सारे वर्ल्ड में सारे कंपनी, कई प्रकार की कंपनी, कई प्रकार के ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलता है। उनका एक बहुत बड़ा उद्देश्य है ये होता है कि जिस जगह पर वो कंपनी है या उसके आसपास के एरिया में जितने भी प्रकार के फ्लोरा और फौना होते हैं, जितने भी प्रकार के जैविक संसाधन होते हैं, सबको अधिग्रहित करके उसका अनाधिकृत उपयोग करना शुरू कर देते हैं। ये किसका काम होता है? ये वर्क होता है, ये काम होता है सारे के सारे आ, उन बहुराष्ट्रीय कंपनियों का, उन जो संगठन होते हैं उनका काम होता है। तो biopyracy और बायोपेटेंट की चर्चा मैं करूंगा इस वीडियो के माध्यम से। अंत तक बने रहिएगा वीडियो में। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल को पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको प्राप्त हो। जैसा कि आप हेडिंग देख पा रहे होंगे, biosafety issues, क्या क्या मेजर सेफ्टी इशूज़ होते हैं इसके बारे में मैं थोड़ा सा चर्चा करूंगा। जैव सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। आप जानते हैं कि मॉडर्न एज में बायोटेक्नोलॉजी के कई प्रकार के प्रोडक्ट, कई प्रकार के उत्पाद, जैसे आप इससे पहले वीडियो देखे रहे होंगे ट्रांसजेनिक एनिमल और प्लांट, सबसे पूरे ह्यूमन बींग्स को, पूरे एनिमल्स को, एनवायरनमेंट के स्वास्थ्य को कई प्रकार के खतरे हैं, है ना, समझ रहे हैं ना। विपरीत प्रभावों से सुरक्षित करना ये बहुत बड़ा मुद्दा बन के आता है। तो उसके लिए कुछ प्रमुख पॉइंट है जिसको मैंने यहाँ पर नोट करके रखा है आपके लिए, वो ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहला पॉइंट आपको जो दिखाई दे रहा है वो ये है कि मैं इसको थोड़ा सा विस्तृत करना कर दूं कि पिछले कुछ दशकों में जो जैव तकनीकी है वो इन्होंने कई अनुवांशिक रूप से रूपांतरित जीवों का विकास किया, जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल्स और प्लांट्स का या क्रॉप का या फूड का निर्माण किया है, जिसके कारण पर्यावरण में जितने भी प्रकार के आ, ये वाइल्ड और कल्टीवेटेड कह सकते हैं या जिसको हम देसी प्रजाति में शामिल करते हैं, उनमें जीन प्रवाह, लक्षणों का प्रवाह, पेस्ट प्रतिरोधी मतलब जो कीट प्रतिरोधी बोलते हैं, इन सब लक्षणों के लिए खतरा उत्पन्न हो गया है, है ना। देसी हो चाहे जंगली हो, सब फसलों पर खर, एक सब फसलों पर, सभी जंतुओं पर, मैं यहाँ पर दो भाग में बांट देता हूँ जंतुओं पर ये खतरा उत्पन्न होना शुरू हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट आता है इसमें सबसे बड़ी बात आती है कि लेबोरेटरी की सिक्योरिटी इसमें बहुत बड़ा आ, मुद्दा बन के आता है। जैसा आप लोग जानते हैं अभी कोरोना का काल चल रहा है, कोरोना इफेक्ट सबको की तरफ पूरे वर्ल्ड में देखने को मिल रहा है। ठीक है, बीच में ऐसी बातें आती आई थी कि ये लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट के दौरान ये वायरस लीक हुआ होगा, ऐसा बात आया है। और आप लोग जानते हैं कि बहुत सारे बार बहुत सारे कंटेंट में आपको पढ़ने और जानने को मिलता है, कई प्रकार के माइक्रोबैक्टीरियाज और वायरस ऐसे होते हैं जिसको लैब में प्रोड्यूस किया जाता है, उत्पादित किया जाता है। मतलब लेबोरेटरी की सुरक्षा भी बहुत बड़ी चिंता बन चुकी है। लेबोरेटरी की सुरक्षा से तात्पर्य होता है वहाँ पर काम करने वाले लोग और उनसे जुड़े हुए दूसरे लोगों का सुरक्षा। नेक्स्ट आता है प्रोटेक्शन फ्रॉम पैथोजेंस, मतलब रुधिर जनित जो रोगजनक होते हैं उनसे सुरक्षा हम कैसे करें, ब्लड के माध्यम से फैलने वाले जो रोग है उसकी सुरक्षा हम कैसे करें, ये भी बहुत बड़ा मुद्दा यह उभर के आता है, बहुत बड़ी समस्या बन के हमको दिखाई दे रहे हैं। आगे आगे आता है कि जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से उत्पन्न जीन और जो जीव है वो वो भी कहीं ना कहीं ये देखने में आता है कि कुछ हार्मफुल है तो कुछ इफ़ेक्टिव है। प्रभावी कहने का मतलब कुछ अच्छा वहाँ एडवांटेज लेके आता है तो कुछ डिसएडवांटेज लेके भी आता है। तो ये दोनों के लिए, जीन के लिए भी, नए बनने वाले जीन के लिए भी और उस जीव के लिए भी, दोनों के लिए एक बहुत बड़ा इशूज़ बना हुआ है, बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है कि इनको हम प्रोटेक्ट करके कैसे रखें, इनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी कैसे लें, इनकी सिक्योरिटी कैसे करें इत्यादि। फिर नेक्स्ट आता है आपको संक्रामक पदार्थ के फैलने की चिंता बन गई है। ट्रांसमिटेड मटेरियल की आ, जो मटेरियल है ये इसके फैलने की एक बहुत बड़ी चिंता बन गई है। ठीक है, हमको ये पता होना चाहिए कि अधिकांश देशों में <clears throat> कई प्रकार के मॉलिकुलर सिस्टम और टेक्नोलॉजी है जिसकी सहायता से जैविक अनुसंधान मतलब रिसर्च का कार्यक्रम और कई प्रकार के इवोल्यूशन या इफेक्टिव प्रकार के एक्टिविटीज़ में बायोटेक्नोलॉजी का लगातार उपयोग कर रहे हैं, जिसके कारण लोग और पर्यावरण की जैव सुरक्षा खतरे में पड़ चुकी है। ठीक है ना, एक रिसर्च और विकासात्मक प्रक्रियाओं में जैव सुरक्षा की आवश्यकता को देखते हुए एक अंतर्राष्ट्रीय जैव सुरक्षा पर एग्रीमेंट किया गया है जिसे कार्टाजेना प्रोटोकॉल ऑन biosafety के नाम से जाना गया है। ठीक है, किस नाम से जाना गया है? कार्टाजेना प्रोटोकॉल ऑन biosafety. देखिए ये एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बन के उभर गया है, अंतर्राष्ट्रीय जैव सुरक्षा पर एग्रीमेंट किया गया है। ठीक है, हमारे देश में भी बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में जैव सुरक्षा के नियमन हेतु कई प्रकार की कमेटी यहाँ पर संचालित की गई है, जिसका काम होता है जैव तकनीकी अनुसंधान से संबंधित सभी सुरक्षा के मुद्दों को ध्यान में रख रखना और सभी सुरक्षा को का जो भार है या सुरक्षा का जो कार्य है उसको ध्यान में रखते हुए एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, खोज कर रहे हैं। ठीक है, तो ये हो गया बायो मेजर biosafety issues हो गया। ये पेपर में कभी आया तो आप इस तरीके से आप इसको संभाल सकते हैं, इस प्रकार से आप इसको रेडी कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। फिर मैं दो पॉइंट और नीचे दिखाई दे रहा है आपको, एक बायोपायरेसी और बायोपेटेंट, इसके बारे में चर्चा करना चाहूँगा। बायोपायरेसी अब जैसे जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड वाइड अगर देखें तो पर्याप्त बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। बायोडाइवर्सिटी इतनी अत्यधिक मात्रा में है आ, कि आ, उसको नापना और तोलना आ, आसान नहीं है, मतलब किसी की बस की बात नहीं है। तो जैव विविधता में असंख्य जीव शामिल है, आप जानते हैं। हर जीव में उनकी जेनेटिक स्पेसिफिक के कारण उसमें विशेष गुण पाए जाते हैं, मतलब आनुवंशिक विशिष्टता के कारण विशेष प्रकार के गुण रहते हैं या पाए जाते हैं जो मानव समाज के लिए लाभकारी होते हैं। ठीक है, हमारे पूरे कंट्री में देखें, अगर विश्व में देखें तो कई सारे ऐसे संगठन हैं, ऑर्गेनाइजेशन है और मल्टीनेशनल कंपनीज है जो जैविक संसाधनों का दोहन करती है। ठीक है ना, लगातार दोहन करती आई है और दोहन आज भी कर रही है। तो ऐसा दोहन, ऐसे जैविक संसाधनों का अनधिकार दोहन अगर हम होते देखें तो उसको हम बायोपायरेसी कह सकते हैं। मतलब जितने भी प्रकार के जैव संसाधन है उसका असंवैधिक, असंवैधानिक तरीके से, अवैध तरीके से, अनाधिकार तरीके से उसका दोहन होता है, उसका उपभोग करते हैं कोई संस्था या कोई संगठन या कंपनी या समिति, तो वो बायोपायरेसी कहलाता है। समझ में आया? जैव पायरेसी जैविक संस्थान का अनाधिकृत उपयोग है। जैव पायरेसी जैविक संसाधनों का अनाधिकृत उपयोग होता है। जैव पायरेसी इसमें भी आता है। इसके अंतर्गत बायो मतलब हिंदी में जैव, पायरेसी है ना, तो जैविक संसाधनों का अनाधिकृत उपयोग है। आप जान गए होंगे कि अनाधिकार, अनाधिकृत, अनऑफिशियल कह सकते हैं आप लोग इसको। ठीक है, इसके अंतर्गत बिना किसी सूचना के जैविक संसाधनों का सैंपल का संग्रह कर लिया जाता है, बाद में उसका उपयोग कई प्रकार के उत्पाद को व्यावसायिक स्तर पर तैयार कर लिया जाता है। आज बहुत सारे ऐसी जैविक संसाधन बायोपायरेसी के अंतर्गत आ चुकी हैं, जिसमें बहुत प्रकार के plant, many types of plants, कई प्रकार के एनिमल्स, एनिमल्स में खास करके micro organism, micro organism, micro organism और कई प्रकार के आनुवंशिक पदार्थ, जेनेटिक मटेरियल, जेनेटिक मटेरियल आपको देखने को मिलेगा कि इसमें बहुत ज़्यादा बायोपायरेसी देखने को मिलेगा। मतलब इसमें अनधिकार, आधिकारिक रूप से, अनौपचारिक रूप से उसका दोहन किया जा रहा है कंपनी के द्वारा, संगठन के द्वारा, या मैं सीधे कहूँ तो लोगों के द्वारा। विश्व के सभी विकसित देश अपने ज्ञान का उपयोग विकासशील देश के जैविक संसाधनों से लाभ प्राप्त करने के लिए कर रहे हैं। आपने देखा होगा जो विकसित देश है, जो जिनको आ, हम विकसित देश की श्रेणी में रखते हैं, विकासशील देश के जितने भी जैविक संसाधन है वहाँ से लाभ प्राप्त करने के लिए आ, कई प्रकार के हथकंडे अपनाते हैं। कई मल्टीनेशनल कंपनियाँ होती हैं, उन संसाधनों का उपयोग करके बहुत बड़ा लाभ अर्जित करते हैं, लेकिन वे स्थानीय समुदाय को इसका लाभ देने के बजाय अपने उत्पाद को अधिक कीमत पर बेचते हैं। देखिए, समझ में आया ना? मान लो ये संसाधन एक के पास है, एक व्यक्ति के पास है, बहुत सारे उसके पास में प्रॉपर्टी है, लेकिन इस पर कोई दूसरा आ जाता है और ये दूसरा व्यक्ति उस पर अपना अधिकार जमा देता है, ठीक है ना, ए के संसाधनों पर अपना अधिकार जमा देता है, जिसके कारण इस व्यक्ति को, इसके आसपास फैले हुए समाज को इसका लाभ नहीं मिल पाता, ठीक है, और ये अत्यधिक कीमत पर उसको बेचता है, व्यवसाय करता है और ज़्यादा लाभ कमाता है। इसलिए ऐसी कंपनियों पर नियंत्रण रखना आवश्यक हो गया है। भारत सरकार जैविक संसाधनों के अनाधिकृत दोहन पर नियंत्रण रखने के लिए एक संस्था का फॉर्मेशन किए हैं, जी ए ए टी, ठीक है। इसमें नाम आता है, फुल फॉर्म होता है general agreement, general agreement on tariff on sorry tariff and trade, trade, general agreement on tariff and trade, मतलब एक ऐसा कानून है जिसमें बायोपायरेसी ना हो, इसका विशेष ध्यान रखा जाता है। माने आप ये ऐसा कह सकते हैं, एक ऐसा अनुबंध है जिसमें व्यवसाय करने के लिए कई बार कई प्रकार के रूल्स और रेगुलेशन बना के रखा गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बायो पेटेंट के बारे में। बायो पेटेंट biopyracy से ही जुड़ा हुआ मिलेगा आपको, ठीक है। आपको पता है कि एंशिएंट एज में मानव जो होते हैं वो जितने भी प्रकार के उपयोग में आने वाली वस्तु है उसका व्यवसायीकरण कम स्तर पर था। मतलब कह सकते हैं कि जितने भी प्रकार के ऐसे मटेरियल हैं, हम मैं अगर कहूँ कि मानव की मूलभूत आवश्यकताएं हैं, उनका व्यवसायीकरण कम स्तर पर था। मतलब उनका बिजनेस अगर होता था पहले तो लो रेट पर होता था, लो लेवल पर होता था पहले। लेकिन आज मॉडर्न एज में क्या देखने को मिलता है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के कारण व्यवसायीकरण का दायरा भी बढ़ गया है, जैविक संसाधन भी इससे छूते नहीं रहे हैं। याद रखना, आज विश्व की कई मल्टीनेशनल कंपनियां हैं जो बायोपायरेसी के द्वारा जैविक संसाधनों का लगातार दुरुपयोग कर रही है, उसका लगातार उपभोग कर रही है, जिसके कारण जो खोज करता है को उनके अनुसंधान कार्य का लाभ नहीं मिल पाता, ठीक है। मतलब रिसर्चर्स जो होते हैं, रिसर्चर जो होते हैं इनको किसी भी प्रकार का एडवांटेज नहीं मिल पाता। क्यों? क्योंकि सारी कंपनियां इस ये एडवांटेज ले रही है, ठीक है। इसे रोकने के लिए बायो पेटेंट प्रारंभ किया गया। मतलब सिंपल से मैं कहूँ, इसी से कनेक्ट है, मैंने कहा था, इसको रोकने के लिए बायो पेटेंट बनाया गया।
मतलब ये कह सकते हैं इसको रोकने के लिए, इनहिबिट करने के लिए, इसको इनहिबिट करने के लिए मतलब कंट्रोल करने के लिए, कंट्रोल करना, ठीक है। बायोपेटेंट प्रारंभ किया कि इसको रोकने के लिए, कि बायोपायरेसी को रोकने के लिए बायोपेटेंट प्रारंभ किया। इसके अंतर्गत अन्वेषण का जो कार्य होता है, एक विशिष्ट समय तक लाभ दिलाने, उनके द्वारा उत्पादित सामग्री के उत्पादन, दोहन, उपयोग और विक्रय संबंधी अधिकार प्रदान किया जाता है बायोपेटेंट में, ठीक है ना। कि कोई जैविक संसाधन है उससे क्या लाभ होगा, आ, किस किस प्रकार की सामग्री का उत्पादन किया जाएगा, कौन-कौन उसका उपभोग करेगा, कौन उसका दोहन करेगा, क्या भविष्य में इसके उपयोग किए जा सकते हैं, कहाँ पर इसका विक्रय और विक्रय किया जा सकता है, ये सब अधिकार बायोपेटेंट देती है, ठीक है। आ, प्रकृति में आज पूरे विश्व में कहें तो जितने भी प्रकार के प्रोडक्ट का उत्पादन मल्टीनेशनल कंपनियां करती है, विभिन्न प्रकार की कंपनियां करती है, वो उत्पादन और टेक्नोलॉजी तैयार करने का अधिकार दिया जाता है, जिसके द्वारा वे अपनी तकनीक और उत्पाद का उपयोग कर सकता है। आप जानते हैं कोई भी कोई भी चीज़ नहीं बना सकता। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं कहूँ सैनिटाइजर आप नहीं बना सकते, पहले हो सकता है कि बनाते रहे होंगे, लेकिन अब आप नहीं बना सकते। आपको स्पेशल उसके लिए लाइसेंस एग्रीमेंट करना पड़ेगा गवर्नमेंट से। गवर्नमेंट जब तक आपको अलाउ ना करे तब तक आप सैनिटाइजर नहीं बना सकते। समझ में आया ना? मतलब एक किसी संस्था को देते हैं, वो संस्था के पास एक निश्चित अधिकार देती है सरकार या गवर्नमेंट, तभी जाके वो वो काम कर पाएगी, मतलब सैनिटाइजर का निर्माण कर पाएगी। आप समझ गए होंगे मेरे उदाहरण से। ये कंपनियां बाजार में अपने प्रतिद्वंदी को रोकने के लिए पेटेंट का सहारा लेती है। पेटेंट का मतलब क्या होता है? पेटेंट, पेटेंट का सहारा लेती है पूरी कंपनियां। पेटेंट का मतलब होता है, पेटेंट अधिकार के कारण ये सारी जो कंपनियां होती है ज़्यादा लाभ कमाती है और उनकी तकनीक का उपयोग करने वाले बड़ी रॉयल्टी वसूलते हैं। हम जानते हैं इसको। बहुत सी कंपनियां अनाधिकृत बायो पेटेंट भी करवा लेती हैं, जिसके कारण कई विकासशील देशों को हानि होती है, ठीक है। यही कारण है कि विश्व में जैव पायरेसी, biopyracy और बायोपेटेंट के विरुद्ध संघर्ष की स्थिति आ गई है, क्योंकि जैव संसाधन के प्रमुख और धारक और किसानों एवं स्थानीय लोगों को इसका लाभ नहीं मिल पाता। अभी आप देख रहे होंगे किसान आंदोलन चल रहा है लाभ के लिए, ठीक है, समझ रहे हैं ना। अभी जो चल रहा है उनको लगता है कि किसानों की उत्पादन का लाभ किसानों को नहीं मिल पाएगा, ऐसा लगता है, इसलिए ये आंदोलन चल रहा है अभी के समय में। आप जानते होंगे इसको, अखबार वगैरह में पढ़ते हैं, समाचार वगैरह में देख रहे होंगे, न्यूज़ चैनल में सुनते होंगे आप। भारत में पाई जाने वाले जितने भी प्रकार के बायोडाइवर्सिटी है के कारण यहाँ पर जैव संसाधनों की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है, प्रचुर मात्रा में जैव संसाधन की भरमार है और कंपनियाँ इसका दोहन करती है, लेकिन स्थानीय वनवासी लोग इसके लाभ से वंचित रह जाते हैं। आप देखते हैं जैसे कोल माइन है, जैसे कोयले की खान है, ठीक है, कोयले की खान आ, आ, में काम कौन करवाता है? बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज कराती है, ठीक है, समझ में आया ना, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी कराती है। और यहाँ पर जो वर्कर्स होते हैं ये भी बाहर से बुलाए जाते हैं। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ फॉरेनियर्स, फॉरेनियर्स हो सकते हैं ये। बहुत सारे मात्रा में बड़े बड़े पोस्ट में जो मिलेंगे, रैंक होल्डर जो मिलेंगे, ये अधिकतर फॉरेनियर मतलब विदेशी प्रकृति के लोग मिलेंगे, बाहर के लोग मिलेंगे। फॉरेन से तात्पर्य बाहरी लोग से है, ठीक है। लेकिन इस कोल माइन जिस जगह पर बसा हुआ है, ठीक है, वहाँ के स्थानीय लोगों को इसका फ़ायदा मिलना चाहिए, मतलब वहाँ के जो उस जगह पर रहने वाले जो लोग हैं उसको फ़ायदा मिलना चाहिए, समझ में आया ना। लेकिन मिलता है क्या? नहीं मिल पाता। आज जितने भी प्रकार के जैविक संसाधन है, फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि जीन, डीएनए, विभिन्न प्रकार के प्लांट्स, विभिन्न प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मतलब एनिमल्स लिख देता हूँ मैं सीधा सीधा, एनिमल्स, उनके उत्पादों के बायोपेटेंटिंग के द्वारा या बायो पेटेंटिंग के द्वारा ऐसा कह सकते हैं के विरुद्ध संपूर्ण विश्व में विरोध के स्वर उभरने लगे हैं। किसान एवं स्थानीय निवासी, विभिन्न धार्मिक समुदाय, संसद, पर्यावरणीय कई प्रकार के गैर सरकारी संगठन, मतलब एनजीओ बोलते हैं जिसको आप लोग, जैविक संसाधनों के विरोध में खड़े हो गए हैं। विश्व के विकसित देश द्वारा लादे गए एक तरफा कठिन शर्तों के कारण विकसित और विकासशील देशों के बीच अक्सर पेटेंट अधिकार को लेकर विवाद होता रहा है, जिनका समाधान आपसी बातचीत से निपटाया जाता है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि बायोपायरेसी क्या है, बायोपेटेंट क्या है, समझ गए ना। सामान आपका है लेकिन मैं उस पर अधिकार जताऊं तो ये बायोपायरेसी हुआ, ठीक है। लेकिन वहां पर एक ऐसा कानून बने कि आपके सामान का उपभोग उपयोग मैं ना कर पाऊं, उसका फायदा आपको ही मिले, तो ये बायोपेटेंट देता है हमको, बायोपेटेंट कानून देता है। आप समझ गए होंगे आप बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। वीडियो पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेता है, किसी प्रकार की वीडियो आपको हमेशा प्राप्त हो। Thank you so much.